गुड मॉर्निंग कक्षा चार। बच्चे अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक निकालिए, उसमें निकालिए पेज नंबर छप्पन। पेज नंबर छप्पन में आज हम करेंगे क्रिया, अध्याय ग्यारह। तो बच्चों, कुछ शब्द से हमें ज्ञात होता है कि कौन सा कार्य हो रहा है। जैसे धोबी कपड़े धोता है, सुमन खाना खा रही है, पक्षी उड़ रहे हैं और पुलिस ने चोर को पकड़ लिया है। इन वाक्यों में क्या आया? जैसे धोता है, खाना, उड़ना, पकड़ना, पकड़ा, पकड़ लिया। तो ये किसको बता रहे हैं? संबंध बता रहे हैं, पक्षी पुलिस के संबंध बता रहे हैं। ये सभी क्या है? क्रिया है। तो इसका परिभाषा क्या होगी क्रिया की? जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चलता है उन शब्दों को क्रिया कहते हैं। क्रिया दो प्रकार की होती है। कुछ क्रियाएँ अपना आप होती हैं, जैसे नदी का बहना, आंधी आना, तारों का टिमटिमाना, पेड़ पौधों का बढ़ना। ये क्रियाएँ स्वतः ही होती हैं, उनको कोई करता नहीं है, ये अपना आप होती हैं। कुछ क्रियाएँ की जाती है, जैसे खाना पकाना, नदी में तैरना, क्रिकेट खेलना, रात को सोना, इनको हम करते हैं। अब विशेष क्या है? किसी भी वाक्य निर्माण में क्रिया का महत्वपूर्ण स्थान है। क्रिया के बिना कोई भी वाक्य पूरा नहीं होता, अर्थात अधूरा रहता है, यानी कि क्रिया का होना बहुत ही आवश्यक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए और समझिए। पिताजी कार, उसके आगे कुछ नहीं दे रखा है। सोहन खाना, कुछ नहीं दे रखा है। तो ये क्या है? अधूरे हैं, इन पूरे नहीं हो रखे हैं। अब आगे जानते हैं, क्रिया का शब्द, क्रिया का रूप, लिंग और वचन पर आधार बदल जाता है। कैसे? लिंग के आधार पर कैसे होगा? घोड़ा घास चर रहा है, घोड़ी घास चर रही है, यानी कि पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। वचन के आधार पर लड़का खेलता है और बहुत सारे होंगे तो लड़के खेलते हैं, यानी कि एक वचन और बहुवचन। क्रिया के भेद, अब क्रिया के दो भेद है बच्चा, सकर्म क्रिया और अकर्म क्रिया। पहले हम सकर्म क्रिया देखते हैं। किसान खेत जोत रहा है, सर्वेश विद्यालय जाता है, सुरेंद्र पुस्तक पढ़ता है, माताजी भोजन बना रही है। इन वाक्यों में खेत, विद्यालय, पुस्तक, भोजन शब्द क्या है? कर्म, यानी कि कुछ काम हो रहा है। तो जोता रहा है, जाता है, पढ़ता है, बना रही है, ये क्या है? क्रिया है। इन सभी क्रियाओं के कर्म है, इसलिए ये सकर्म क्रिया है। अर्थात सकर्म क्रिया की परिभाषा क्या होगी? जहाँ क्रिया का फल कर्म पर पड़े उसे सकर्म क्रिया कहते हैं। इनकी पहचान किस कैसे होगी? कोई क्रिया सकर्म है या नहीं, इन्हें पहचानना बहुत सरल है। क्रिया से पहले क्या, कहाँ, किसे लगाकर कैसे बोलना, जैसे सर्वेश विद्यालय जाता है तो हमने बोला सर्वेश कहाँ जाता है, तो इससे पता चल रहा है क्या सकर्म क्रिया है। सकर्म क्रिया देखो, पढ़ना, लिखना, पीना, काटना, तोड़ना, लेना, देना, उठना, बनाने आदि, ये क्या है? सकर्म क्रिया है। अब आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा है आपके पास अकर्म क्रिया, जैसे उमंग हंसता है, पीयूष लिखता है, उमंग हंसता है, पीयूष लिखता है, अभिनव सोता है, दिनेश नहाता है।
उपयुक्त वाक्यों में हंसता है, लिखता है, सोता है, नहाता है क्रिया शब्द है, इनके कर्म नहीं है, इसलिए कर्म क्रिया है। यहाँ क्रिया का फल कर्ता पर पड़ रहा है, कर्ता, ठीक है, समझे आप, कर्ता जो काम कर रहा है। जहाँ क्रिया का फल कर्ता पर पड़े वो अकर्म क्रिया होती है। पहले वाला किस पे पड़ रहा था? कर्म पर, और ये वाला पड़ रहा है कर्ता पर। पहचान, अकर्म की क्रिया की पहचान करने के लिए क्रिया से पहले क्या, कहाँ, किसे लगाकर देखें। पीयूष लिखता है, पीयूष क्या लिखता है? उत्तर प्राप्त पता नहीं क्या लिखता है, प्रश्न का उत्तर नहीं नहीं में मिला, अर्थात इसका अभिप्राय है कर्म नहीं है, अकर्म क्रिया है। कुछ अकर्म क्रिया किस प्रकार है? आना, जाना, सोना, जागना, उठना, बैठना, चलना, भागना, निकलना, हंसना, होना आदि। तो आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने क्रिया के बारे में पढ़ा। क्रिया के बारे में हमने क्या पढ़ा? क्रिया के दो भेद होते हैं, कौन कौन से? अकर्म क्रिया और सकर्म क्रिया। अकर्म क्रिया का क्या होता है? सकर्म क्रिया का, सकर्म क्रिया का फल किस पे पड़ता है? कर्म पर पड़ता है, और अकर्म का कर्ता पर पड़ता है। तो आज इनको ध्यान से देखिए, हमने ये पाठ पढ़ लिया है और कल हम इसका अभ्यास करेंगे। तो आप देखिए इस पाठ को ढंग से देखिए। ओके।